भीमराव अंबेडकर लेखक हैं जो श्रम विभाजन और जाति प्रथा पाठ लिखे हैं। इनका हम आज परिचय जानेंगे। तो यह एक निबंध है। क्या है? श्रम विभाजन और जाति प्रथा क्या है? तो निबंध है। तो निबंध क्या होता है? निबंध लेखक के व्यक्ति को प्रकाशित करने वाली ललित गद्य रचना को हम निबंध कहते हैं। अब हम भीमराव अंबेडकर के जीवन काल का अध्ययन करेंगे, जो कि कक्षा 10 के विद्यार्थियों के लिए यह महत्वपूर्ण होगा। बाबा साहब भीमराव अंबेडकर का जन्म 14 अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे में महू मध्य प्रदेश में हुआ था। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि बाबा साहब भीमराव अंबेडकर का जन्म कब हुआ, तो आप कहिएगा 14 अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे में। कहाँ हुआ? तो मऊ। कहाँ हुआ था? मध्य प्रदेश में। किस वर्ग में हुआ था? तो एक दलित परिवार में हुआ था। मानव मुक्ति के पुराध बाबा साहब अपने समय के सबसे सुपठित जनों में से एक थे, मतलब वो बहुत अच्छे पढ़े लिखे व्यक्तियों में से गिने जाते थे। प्राथमिक शिक्षा के बाद बड़ौदा नरेश के प्रोत्साहन से उनकी जो प्राथमिक शिक्षा थी किसके सहयोग से हुई थी? तो बड़ौदा के नरेश के द्वारा हुई थी। उच्च शिक्षा के लिए वह कहाँ गए? तो न्यूयॉर्क गए थे। कहाँ गए थे उच्च शिक्षा के लिए? न्यूयॉर्क, अमेरिका, और फिर वहाँ से लंदन, इंग्लैंड गए। उन्हें संस्कृत का धार्मिक, पौराणिक और पूरा वैदिक वांग्मय अनुवाद के जरिए पढ़ा था और ऐतिहासिक सामाजिक क्षेत्र में अनेक मौलिक स्थापनाएं प्रस्तुत की। अब मिलाकर हम कह सकते हैं कि इतिहास के मीमांसक, विधेता, अर्थशास्त्री, समाजशास्त्री, शिक्षाविद तथा धर्म दर्शन के व्याख्याता उभर कर सामने आए। स्वदेश में कुछ समय उन्होंने वकालत की। समाज और राजनीति में बेहद सक्रिय भूमिका निभाते रहे और अछूत स्त्रियों और मजदूरों को मानवीय अधिकार व सम्मान दिलाने के लिए अथक संघर्ष किया। उनके चिंतक व रचनात्मकता के मुख्य तीन प्रेरक थे। तो आपसे पूछा जा सकता है कि बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के तीन जो मुख्य प्रेरणा स्रोत व्यक्ति थे वह कौन थे? तो आप कहिएगा बुद्ध, कबीर, ज्योतिबा फुले। भारतीय संविधान निर्माताओं में उनकी अहम भूमिका और एकनिष्ठ समर्पण के कारण ही हम आज उन्हें भारतीय संविधान का निर्माता भी कहते हैं। आपसे पूछा जा सकता है कि भारतीय संविधान किसने लिखा था, तो बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने। और श्रद्धांजलि अर्पित की, लेकिन दिसंबर 1956 में दिल्ली में बाबा साहब का मृत्यु हो गया। और उनकी मृत्यु कब हुई? तो दिसंबर 1956 में। किस जगह पर हुई? तो दिल्ली में हुई। कहाँ हुई थी? दिल्ली में। बाबा साहब के अनेक पुस्तक लिखी, उनकी प्रमुख रचनाएं व भाषण। प्रमुख रचना और भाषण the caste in India, their mechanism, genesis and development, the untouchables, who are they, who are Shudra, who are Shudras, Buddhism and communism, Buddha and his Dhamma, thought on Anglo state, the rise and fall of the Hindu Bhimas और इनहिलेशन ऑफ कास्ट आदि हैं। किनकी रचना है? तो भीमराव अंबेडकर जी की है। हिंदी में उनका संपूर्ण वाङ्मय भारत सरकार के कल्याण मंत्रालय में बाबा साहेब अंबेडकर के संपूर्ण वाङ्मय नाम से 21 खंडों में प्रकाशित हो चुकी है। आपसे पूछा जा सकता है कि कितने खंडों में उनकी जो वांग्मय है प्रकाशित हो चुकी है, तो 21 खंडों में, याद रखिएगा। यहाँ प्रस्तुत पाठ बाबा साहेब के विख्यात भाषण एनिहिलेशन ऑफ कास्ट के ललई सिंह द्वारा किए गए हिंदी रूपांतरण। देखिए, यह जो पाठ लिया गया है श्रम विभाजन जाति प्रथा, उसके जो विख्यात कहाँ से लिया गया है भाषण, तो एनिहिलेशन ऑफ कास्ट से लिया गया है। और इसे किसने रूपांतरित किया? तो ललई सिंह यादव ने किया है, जो कि हिंदी रूपांतरित जाति भेद के उच्छेद से कंचित संपदा के साथ लिया गया है। यह भाषण जाति पाति तोरक मंडल लाहौर के वार्षिक सम्मेलन में, आपसे पूछा जा सकता है कि लाहौर का सम्मेलन कब हुआ, तो 1936 में अध्यक्षीय भाषण के रूप में तैयार किया गया, परंतु इसकी क्रांतिकारी दृष्टि से आयोजकों की पूर्णतः सहमति न बन पाने के कारण सम्मेलन स्थगित हो गया और यह पढ़ा न जा सका। बाद में बाबा साहब ने इसे स्वतंत्र पुस्तक का रूप दिया और ये इसे क्या किया, स्वतंत्र पुस्तक का रूप दिया। और प्रस्तुत आलेख में भारतीय समाज में श्रम विभाजन के नाम पर मध्ययुगीन अवशिष्ट संस्कारों के रूप में बरकरार जाति प्रथा पर मानवीय नैसर्गिक न्याय व सामाजिक सद्भावना की दृष्टि से विचार करते हैं। जाति प्रथा के विषमतापूर्वक सामाजिक आधार जो रूढ़िवादी पूर्वाग्रह है और लोकतंत्र के लिए अस्वास्थ्यकारक प्राकृतिक पर भी यहाँ एक भ्रांत विधेयता का दृष्टिकोण उभर सकता है। भारतीय लोकतंत्र के भावी नागरिकों के लिए यह आ, यह आलेख अत्यंत ही शिक्षाप्रद है। तो श्रम विभाजन जाति प्रथा के लेखक भीमराव अंबेडकर के जीवन काल का अध्ययन किए हैं, जो बिहार बोर्ड कक्षा 10 के विद्यार्थियों के लिए उनके जीवन परिचय के लिए आपके लिए भी यह बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। धन्यवाद।